रंगों के त्योहार होली का लोग पूरे साल बेसबरी से इंतजार करते हैं और होली के दिन रंगों में सराबोर नजर आते हैं लेकिन होली एक दिन पहले होली का दहन किया जाता है ये पर्व हर साल फालगुन माहकी पूर्णिमा तिथी के दिन मनाया जाता है और इस दिन पूजा बेहद ही खास होती है और कहते हैं कि इस पूजा से घर से निगेटिविटी वद्धुख दर्द चले जाते हैं। लेकिन इस साल होलिका के पर्व पर भद्रा का साया रहेगा। हिंदु धर्म में कोई भी शुब या मानविलिक कार्य हमेशा शुब महूट देखकर ही किये जाते हैं। विशेश तोर पर पूजा पाठ के कार्य में महूट अवश्य देखा जाता है। पंचान के अनुसार इस साल होलिका देहन के दिन भद्रा काल लग रहा है और हिंदु धर्म में भद्रा को अशुब महूट माना जाता है। भद्रा काल में किसी भी तरह की पूजा पाठ नहीं की जाती। ऐसे में लोग होलिका दहन के शुब मुहुट को लेकर काफी कन्फ्यूज हैं। ज्योतिशाचार्य से जानते हैं कब लगेगा भद्रा का साया। क्या है भद्रा? ज्योतिश शास्त्र के अनुसार पंचान बनाते समय पांच बातों का विशेश ध्यान रखा जाता है तिथी, वार, योग, करण और नक्षत। करण तिथी का आधा भाग होता है। करण की संख्या 11 बताई गई है। इन में से एक करण का नाम विश्टी है। इसे ही भद्रा भी कहते है। लोकल 18 जमुई से गुल्शम कशिप की रिपोर्ट